ठंड के मौसम में जितना तकलीफ़ होता है ना, उससे अच्छा भी लगता है कभी कभी हाय गाइस, आप सब कैसे हो?
ওই দিক থেকে রান্না করতে হতো। ওই দিক থেকেও তো রান্না।
I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। और आज ना मैं छत पे आ गई हूँ और फ़िलहाल सुबह सुबह आज बहुत सारा कपड़ा मैंने धो दिया, क्योंकि बुखार की वजह से ना कपड़ा मैंने धो धो नहीं पाई थी। तो गाइस, फ़िलहाल बेटे का कपड़ा वगैरह सब कुछ धो डाला और बेटा फ़िलहाल नहीं है तो वीडियो मैं ही उठा रही हूँ। और फिर कपड़ा रस्सी में डालने में थोड़ा तो दिक्कत होता है। तो देख गाइस, पहले रस्सी में डाल देते फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो गाइस देखिए कितना सारा कपड़ा मैंने सुबह सुबह धो धो डाला। और फ़िलहाल यहाँ पे देखिए, ये देखिए मेथी मेथी साग जिसको कहते हैं ना, आप लोग तो खाते हो, तो ये मेथी साग हुआ है। तो और यहाँ पे देखिए पीरिंग साग, तो मेरी मम्मी बोल रही कि इसको आज ही उठा के खा लेते, तो मैंने बोला नहीं, मेथी का कसूरी मेथी बनाऊंगी मैं। तो यहाँ पे देखिए छोटा सा फ्लावर्स आया है बैंगन के प्लांट में, और देखिए छोटा छोटा टमाटर आया है। उस दिन एक दो टमाटर को तोड़ दिया, हनुमान आए थे ना। और यहाँ पे मिर्च का फ्लावर भी आया है थोड़ा, ये छोटा सा फ्लावर। और हाँ देखिए धनिया भी बहुत सारा, कितना सुंदर लग रहा लग रहा है ना। तो गाइस वही हनुमान आके तोड़ दिया, खा नहीं सकता बट उस बर्बाद कर देता है। उसके उसमें मतलब बिस्किट देते हैं, लेकिन ये बिस्किट खाते, रोटी पराठा कुछ नहीं खाते हनुमान। फिर ना बिस्किट खा के और इसको तोड़ वोड़ के, इस खट्टा लगता है फिर भी ये खाते हैं। और फिलहाल मैं ये देखिए बर्ड्स का जहाँ पे रूम है ना, वहाँ पे आ गई हूँ। और हंडी में ना बच्चा अभी है और बहुत ज़्यादा ठंड पड़ा है ना, तो इसीलिए ना कल एक छोटा सा बर्ड्स का बच्चा मर गया था, तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया, वो दिखाया नहीं। और मुझे भी बहुत बुरा लग रहा था कि ठंड में ही शायद। और ये दोनों देखिए, ये दो बच्चा है और फ़िलहाल एक उड़ के ऊपर चला गया, एक बैठा है। ये अभी अच्छा मतलब ज़्यादा अच्छी तरीके से ये लोग उड़ नहीं पाते, छोटा बच्चा ऐसे ही होता है। और फ़िलहाल मैं नीचे आ गई हूँ और मैंने देखा थोड़ा बहुत छू, ये जो होता है ना, इसको क्या कहते हैं, झूल कहते हैं शायद, जाली जाली, तो हम बंगाली लोग झूल कहते हैं और आप लोग जाली कहते हो ना। तो जाली थोड़ा बहुत इधर उधर पड़ा था, तो अभी साल का आखिरी है, थोड़ा बहुत जाली वाली साफ़ कर लूँ, क्योंकि ना जाली देख के ही ना मतलब जाली घर पे नहीं रहना चाहिए, और थोड़ा भी जाली हो ना तो उसको साफ़ कर देना चाहिए। और कभी-कभी दिखाई नहीं देता कि इधर उधर जाली पड़ जाता है, तो होता है कभी-कभी होता है, बट जब भी दिखाई देना तभी तुरंत ही जाली को साफ़ करना चाहिए, क्योंकि जाली जिस घर में रहता है ना उस घर में शैतान आता है, पता है। तो शैतान का घर में आना तो बहुत ही बुरी बात है। तो गाइस हमेशा कोशिश कीजिए कोई भी काम देर से कीजिए, बट जाली को पहले साफ़ कीजिए। झाड़ू पोछा तो होगा ही होगा, बट जाली अगर पड़ जाए ना तो वो बहुत ही दिक्कत देता है। तो गाइस साल का आखिरी है, मैंने सोचा थोड़ा जाली वाली साफ़ कर लूँ और फिर उसके बाद बेटा तो गए हैं और मछली ला, वहाँ से मछली लाने के लिए और आज ना वही मछली पकेगा और ज़्यादा कुछ नहीं, तबीयत भी सही नहीं था। तो बुखार जब होता है ना तब तबीयत ऐसे ही ख़राब हो जाता है। और मैंने डॉक्टर को नहीं दिखाया, पैरासीटामोल खाया था तो सही हो गया। और अगर बुखार सही भी होता है ना फिर भी थोड़ा बहुत तबीयत ख़राब ही रहता है। अभी सही होने में ना दो तीन दिन लग ही जाता है। तो गाइस अभी भी देखिए गला बैठा हुआ है, आप लोगों से बात कर रही हूँ, आप लोगों को तो समझ में आ रहा है, लेकिन थोड़ा बहुत तो काम करना पड़ेगा। काम कौन करेगा, हमारे घर में तो कोई नौकर वगैरह कुछ नहीं है। खुद का काम हम लोग खुद ऐसे गाँव वाले हैं, हम लोग एकदम देख के मतलब कोई ये नहीं है कि बहुत मतलब ये वो, तो खुद का काम हम लोग खुद करते हैं, खुद का खाना खुद बनाते हैं और करना भी चाहिए। तो साधारण इंसान को साधारण सा काम करना भी चाहिए, घर का काम करने में कोई छोटा बड़ा नहीं हो जाता। तो गाइस देखिए वो बेटा मम्मी के साथ गए थे और दोनों दूध वगैरह ये देखिए मछली लाए और बेटे के लिए, बेटे का खाने लायक मछली नहीं है, ये समुंदर का मछली है, इसको ना भोला माछ कहते हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो ये मास्टर डाल के इसका एक मसाला बनाएंगे आज, इसमें बिना प्याज लहसुन का ये सिर्फ मास्टर डालेंगे और कुछ सरसों और वाइट वाला जो सरसों है ना वो वही डाल के इस, इसका एक बहुत ही टेस्टी बनता है मसाला, मछली का मसाला, तो वही बनाएंगे। और थोड़ा सा ना प्याज कली है ना तो वही आलू के साथ बना लूँगी। और बेटे के लिए, बेटा ये सब कुछ नहीं खाएगा और तालाब की मछली खाते हैं बेटा, तो ये सब मछली नहीं खाएगा, तो बेटे के लिए थोड़ा सा चिकन है फ्रिज में, उसका चिली चिकन बना दूँगी। और हमेशा हमारे घर में ना बेटे का अलग, हम लोगों का अलग ऐसा ही होता है। और जब बिरयानी ही होता है सिर्फ सब लोग एक साथ खाते, नहीं तो बेटा हमेशा अलग खाते, ये नहीं खाते वो नहीं खाते, तो उसके लिए हमेशा अलग बनाना पड़ता है। और ऐसे तो हम बंगाली लोगों का एक सब्ज़ी से या एक मछली से नहीं होता, उसके साथ दो तीन चाहिए चाहिए। तो आज फ़िलहाल मछली बन रहा है और ना वही प्याज के लिए आलू की भुजिया मतलब फ्राई वही बना लूँगी और बेटे के लिए चिली चिकन। तो देखिए दो देखने में तो तीन टाइप का खाना बन चुका है। और फिर थोड़ा सा खीर भी बनाए थे, वो खीर है वही खीर लंच थाली में मैं डाल दूँगी। तो गाइस आज ना पता है तो एक वो जो भाभी आती है ना उसके साथ एक उसके उस फ्रेंड I थी, तो वो बोल रहे थे बात बात में बोल रहे कि उसका बेटा उसे बोल रहा है कि घर से निकाल देगा माँ को, उसका हस्बैंड का डेथ हो चुका है और बेटा माँ को घर से निकाल देगा। तो बोल रहे थे तो मुझे सुन के बहुत ही बुरा लग रहा था कि हाँ तो मैंने सोच, पूछा कि जगह, घर किसके, घर बेटे ने बनाया है लेकिन जगह किस, किसका है? तो बोल रहा है मेरे हस्बैंड का जगह है। तो जगह अगर हस्बैंड का है तो किसको मिलना चाहिए? उसके वाइफ को ही तो मिलना चाहिए। तो पहले वाइफ है, फिर उसके बाद बेटा है। और बेटा बोल रहा है माँ को घर से निकाल देगा, अपने वाइफ के बात सुन के अपनी माँ को घर से निकाल देगा और माँ कहाँ जाएगी? तो मैंने बोला, बेटे को बोलो कि मैं ही तुम्हें घर से निकाल दूँगी, क्योंकि जग हस, मेरे हस्बैंड का जगह है, ये मेरा जा, पहले मेरा हक है क्या? तो आजकल के बच्चे ऐसे ही बहुत ही बिगड़ गए हैं माँ बाप के साथ ऐसा बदसलूकी करते हैं और आने वाला फ्यूचर क्या क्या होगा पता नहीं। और फ़िलहाल देखिए चिली चिकन बन गया है, मछली बन गई है और फिर लंच थाली भी रेडी हो चुकी है। सो गाइस आज का वीडियो ज़्यादा नहीं बड़ा करूँगी, यहाँ पे ही ख़त्म करूँगी। तो बाय बाय गाइस।